हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत करता हूं maa education hub YouTube channel पे। तो इस वीडियो में B S C part two chemistry honours के सिलेबस के बारे में बताने वाला हूं कि B S C part two में Chemistry Hons में आपको कितने Paper पढ़ने होते हैं पार्ट टू में, और कितने मार्क्स के होते हैं, कितना प्रैक्टिकल एग्जाम होता है और कितना थ्योरी का एग्जाम होता है, पूरा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में हम बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए Chemistry Hons, सबसे पहला बात कि Chemistry Hons part two में आपको टोटल दो Paper पढ़ना पड़ता है, Paper थ्री और Paper फोर, क्योंकि Paper वन और Paper टू आपको पार्ट वन में पढ़ना होता है और पार्ट टू में आपको दो Paper, Paper थ्री और Paper फोर पढ़ना होता है। तो देखिए अब हम देखते हैं कि Paper थ्री का पहले सिलेबस क्या है, तो उसके बाद Paper फोर के सिलेबस पर चलेंगे। तो देखिए सबसे पहले Paper थ्री, तो Paper थ्री जो होता है आपका फुल मार्क्स पचहत्तर का होता है। जो थ्योरी जो एग्जाम होता है आपका टोटल पचहत्तर मार्क्स का होता है और आपका जो प्रैक्टिकल एग्जाम होता है पच्चीस मार्क्स का होता है। तो समझ गए कि पचहत्तर मार्क्स का आपका थ्योरी का एग्जाम होता है और पच्चीस मार्क्स का आपका प्रैक्टिकल का एग्जाम होता है। और इसके लिए जो समय मिलता है आपको वो तीन घंटे का समय मिलता है। कितना मिलता है? तीन घंटे का समय मिलता है। और ये इंस्ट्रक्शन है, देखिए क्या लिखा है इंस्ट्रक्शन में कि ten question to be set, ten question to be set, five question to be answered, यानी कि दस क्वेश्चन का सेट रहेगा और आपको five question to be answer, आपको पाँच क्वेश्चन का आंसर देना रहेगा। और लिखा है कि selecting two from, selecting two from group A and three from group B, और ग्रुप ए से आपको दो क्वेश्चन और ग्रुप बी से आपको तीन क्वेश्चन का आंसर देना है। टोटल आपसे दस क्वेश्चन पूछेगा, दो ग्रुप में क्वेश्चन रहेंगे। ग्रुप ए से आपको दो क्वेश्चन और ग्रुप बी से आपको तीन क्वेश्चन का आंसर देना रहेगा। तो अब हम देखते हैं ये ग्रुप ए में, ग्रुप ए का सिलेबस क्या है, यानी ग्रुप ए में आपको कौन सा चैप्टर पढ़ना है। तो देखिए ग्रुप ए में आपको जो पढ़ना है वो फिजिकल Chemistry पढ़ना है। क्या पढ़ना है? ग्रुप ए में आपको फिजिकल Chemistry पढ़ना है, जिसमें पहला जो चैप्टर आपका है distribution of velocities of gases, जैसे कि मैक, और इसका टॉपिक क्या है, टॉपिक है आप इसको पढ़ सकते हैं, जैसे कि Maxwell distribution law of velocities, derivation not required. तो ये सब इसका distribution of velocities of gases का टॉपिक है, आप इस वीडियो को पॉज करके आसानी से पढ़ सकते हैं। यानी ग्रुप ए में आपको फिजिकल Chemistry पढ़ना है, इस, तो इसका देख लीजिए क्या है, क्या क्या पढ़ना है। जो पहला पढ़ना है चैप्टर आपका distribution of velocities of gases, जिससे कि जिससे चार क्वेश्चन पूछेगा। कितना पूछेगा? चार क्वेश्चन पूछेगा आपसे फिजिकल Chemistry में। फिजिकल Chemistry से चार क्वेश्चन पूछेगा जो ये ग्रुप ए में है, जिससे कि चार क्वेश्चन रहेगा। अब देखिए ग्रुप ए में दूसरा जो टॉपिक है आपका, दूसरा टॉपिक है reaction rate process and catalysis. तो आप इसको, इस टॉपिक को आप आसानी से पढ़ सकते हैं, कौन कौन से टॉपिक पढ़ना है इस चैप्टर में। और तीसरा है इलेक्ट्रोकेमिकल सेल्स, और चौथा है आयोनिक इक्विलिब्रिया। तो ये आपका है, ये ग्रुप ए में आपको टोटल आपसे टोटल चार क्वेश्चन पूछेगा। और ग्रुप ए में आपको जब पढ़ना है वो फिजिकल Chemistry पढ़ना है, जिससे कि चार क्वेश्चन पूछेगा, लेकिन आपको किन्हीं दो क्वेश्चन का ही आंसर देना है। ग्रुप ए से आपको दो क्वेश्चन बनाना है। अब हम चलते हैं ग्रुप बी के सिलेबस के। तो देखिए ग्रुप बी में क्या पढ़ना है आपको। तो देखिए ग्रुप बी में टोटल आपसे दस क्वेश्चन, सॉरी ग्रुप बी में आपको टोटल छः क्वेश्चन पूछेगा आपसे, और आपको कितना बनाना है, तीन क्वेश्चन का आंसर देना है, छः में से तीन। और इसमें पढ़ना है आपको इन इनऑर्गेनिक Chemistry पढ़ना है। क्या पढ़ना है? इनऑर्गेनिक Chemistry पढ़ना है, जिसमें जिसका टॉप चैप्टर है nature of a chemical bonds. इसको आप पढ़ सकते हैं कौन कौन सा टॉपिक है। तो हम स्क्रॉल डाउन कर दे रहे हैं, आप आप पढ़ सकते हैं इसको। जैसे कि chemistry of three D blocks elements, ये सब हो गया, इसका चैप्टर हो गया, तो आप इसको पढ़ सकते हैं। तो ये तो हो गया आपका। और तीसरा है कोऑर्डिनेशन Chemistry, जैसे कि इसमें double salts and complex compounds पढ़ना है, आईपीएससी सिस्टम पढ़ना है। यानी ग्रुप ए में आपको इनऑर्गेनिक Chemistry पढ़ना है और ग्रुप ए में आपको फिजिकल Chemistry पढ़ना है। और चौथा इसमें जो चैप्टर दिया है Chemistry ऑफ इंडिविजुअल एलिमेंट्स, तो ये सब इसका पढ़ सकते हैं कि ग्रुप डिस्कशन ऑफ भाई एलिमेंट्स, ये सब इसका पढ़ना है, सब ये चैप्टर दिया है। और कोबाल्ट से निकल के बारे में पढ़ना है। और चलिए इसके बाद principle involve in the volumetric estimation of C U F E C R M N using potassium dichromate. तो ये हो गया आपका Paper 3। अब, अब हम चलते हैं Paper 4 के syllabus में। तो देखिए एक बार फिर से मैं आपको बता दे रहा हूँ कि Paper 3 में क्या था। Paper 3 में आपसे टोटल 75 मार्क्स का थ्योरी एग्जाम होता है और 25 मार्क्स का प्रैक्टिकल होता है। और 75 मार्क्स में आपको टोटल आपसे 10 क्वेश्चन पूछेगा, जिसमें से आपको किन्हीं 5 क्वेश्चन का आंसर देना है।
और क्वेश्चन जो रहेगा वो दो ग्रुप में रहेगा, ग्रुप ए और ग्रुप बी। ग्रुप ए में आपको चार क्वेश्चन पूछेगा, जिसमें आपको सिर्फ फिजिकल Chemistry पढ़ना है, जिससे चार क्वेश्चन पूछेगा, लेकिन आपको सिर्फ दो क्वेश्चन का आंसर देना है। और ग्रुप बी में आपको इनऑर्गेनिक Chemistry पढ़ना है, जिससे, जिसमें आपको छः क्वेश्चन पूछेगा आपसे, लेकिन आपको किन्हीं तीन ही का ही आंसर देना है। तो समझ गए आप ग्रुप ए, तो आप समझ गए Paper 3 का सिलेबस। अब हम चलते हैं Paper 4 के सिलेबस में। तो देखिए Chemistry Hons Paper 4, इसका भी जो एग्जाम होता है थ्योरी का 75 मार्क्स का होता है, फुल मार्क्स, और समय जो मिलता है 3 घंटा का मिलता है, और 25 मार्क्स का आपका प्रैक्टिकल एग्जाम होता है। और इसका भी इंस्ट्रक्शन कुछ इसी प्रकार है कि 10 question to be set, 5 question to be answered. 10 question का सेट रहेगा, लेकिन आपको 5 क्वेश्चन का आंसर देना है। और क्या लिखा है कि selecting two, selecting two from group A, group A से आपको 2 question and 3 from group B, और 3 क्वेश्चन आपको ग्रुप बी से बनाना है। सेम फंडा Paper 3 के जैसा है कि ग्रुप ए से आपको 2 क्वेश्चन और ग्रुप बी से आपको 3 क्वेश्चन बनाना है। अब चलते हैं कि ग्रुप ए में आपको क्या-क्या पढ़ना है उसके बारे में जानते हैं। तो देखिए ग्रुप ए में आपको पढ़ना है फिजिकल Chemistry, और ये सब इसका चैप्टर है, जैसे थर्मोडायनामिक्स पढ़ना है, थर्मोडायनामिक्स, केमिकल इक्विलिब्रियम और कोलाइड्स के बारे में पढ़ना है। और उसके आगे चलते हैं हम डिस्ट्रीब्यूशन लॉ पढ़ना है आपको। अब हम चलते हैं ग्रुप बी का सिलेबस क्या है। तो देखिए ग्रुप बी में क्या-क्या पढ़ना है, और इससे आपके 6 क्वेश्चन पूछेगा और 6 में से आपको किन्हीं तीन ही क्वेश्चन का आंसर देना है, जैसा कि आपने इंस्ट्रक्शन में पहले पढ़ा ऊपर। तो 6 क्वेश्चन पूछेगा और इसमें से आपको 3 क्वेश्चन का आंसर देना है। और इसमें जो पढ़ना है आपको वो ऑर्गेनिक Chemistry पढ़ना है। क्या पढ़ना है? ऑर्गेनिक Chemistry पढ़ना है ग्रुप बी में, जिसका चैप्टर दिया है, आप पढ़ सकते हैं रिव्यू ऑफ स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म, तो आप इसको वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। उसके बाद ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म, तो आप वीडियो को पॉज करके आसानी से इसको नोट कर सकते हैं, जिससे कि आपको टॉपिक वाइज पढ़ सकते हैं इसको। और उसके बाद classification of organic reaction and basic concepts, उसके बाद active methyl compounds, hydroxy acid के बारे में पढ़ना है। उसके बाद कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में पढ़ना है। उसके बाद एरोमेटिक Chemistry, उसके बाद mechanism of Cannizzaro, preparation and synthetic application of diazo compounds. यही था आपका Chemistry Hons part-2 का सिलेबस। तो आप पूरा अच्छे से समझ गए part-2 का सिलेबस क्या है आपके Chemistry Honours में। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, टाटा, बाय बाय।